चलिए जानते हैं आज देश और दुनिया की सिलेक्टेड काम की और महत्वपूर्ण 25 बड़ी खबरों को सिर्फ 10 मिनट में। पर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दें और इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। फ़्लाइट में बम होने का शक, मुंबई में इमरजेंसी लैंडिंग, एक हफ़्ते में इंडिगो एयरलाइन में बम से जुड़ा दूसरा मामला। जी हाँ दोस्तों, चेन्नई से मुंबई जाने वाली इंडिगो की फ़्लाइट में शनिवार को बम होने का शक हुआ। इसके बाद मुंबई एयरपोर्ट पर इमरजेंसी डिक्लेयर करके लैंडिंग कराई गई, जिसमें एक सौ बहत्तर पैसेंजर्स थे। फ़िलहाल फ़्लाइट में तलाशी ली जा रही है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक फ़्लाइट सुबह करीब छह बजकर पचास मिनट पर चेन्नई से रवाना हुई थी। मुंबई जाने के दौरान उसमें एक लावारिस रिमोट मिला। इसके बाद पायलट ने मुंबई एयर ट्रैफ़िक कंट्रोल को सूचना दी और इमरजेंसी लैंडिंग की इजाज़त मांगी। मुंबई एयरपोर्ट पर सुबह आठ बजकर पैंतालीस मिनट पर फ़्लाइट की लैंडिंग हुई। फायर ब्रिगेड की गाड़ियाँ और एंबुलेंस को स्टैंड बाय पर रखा गया। बम की सूचना के बीच फ़्लाइट को एक आइसोलेशन बे में ले जाया गया, जहाँ सभी यात्री उतर गए। इंडिगो ने अपने बयान में बताया कि सभी यात्री विमान से सुरक्षित उतर गए हैं। अभी जाँच चल रही है। सुरक्षा जाँच पूरी होने के बाद फ़्लाइट को वापस टर्मिनल एरिया में ले जाया जाएगा। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली बड़ी खबर। सलमान की कार पर हमले का प्लान, चार हुए अरेस्ट, पाकिस्तान से ए के फोर्टी सेवन मंगा रहे थे, नाबालिग से अटैक करवाते श्रीलंका में जाकर छुपते। जी हाँ दोस्तों, बॉलीवुड एक्टर सलमान खान पर एक बार फिर से हमला करने की कोशिश को मुंबई पुलिस ने नाकाम कर दिया। नवी मुंबई पुलिस ने लॉरेंस बिश्नोई के गिरोह के चार लोगों को गिरफ़्तार किया है, जो पनवेल में सलमान की कार पर अटैक करने की प्लानिंग कर रहे थे। आरोपियों की पहचान धनंजय, अजय कश्यप, गौरव भाटिया, वारसी खान, वसीम चिकना और जिशान खान के रूप में हुई है। चारों के खिलाफ आईपीसी की धारा 115, 120 बी, 506 के तहत मामला दर्ज किया गया है। पुलिस ने लॉरेंस बिश्नोई, अनमोल बिश्नोई, गोल्डी बराड़ समेत कुल 18 लोगों के खिलाफ एफआईआर दर्ज कर ली है। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली बड़ी खबर। इस महीने 10 दिन रहेंगे बैंक बंद। जून में पाँच रविवार और दो शनिवार के अलावा अलग अलग जगहों पर तीन दिन कामकाज नहीं होगा। जी हाँ दोस्तों, जून के महीने में, यानी कि जो जून का महीना शुरू हो चुका है, उसमें बैंकों में दस दिन कामकाज नहीं होगा। देश में कई वजहों से अलग अलग जगहों पर तीन दिन बैंकों में कामकाज नहीं होगा। इसके अलावा पाँच रविवार और दो शनिवार को भी बैंक बंद रहेंगे। महीने की शुरुआत छुट्टी के साथ ही हो रही है। दोस्तों, सत्रह जून को बकरी ईद उल अजहा के मौके पर देशभर में बैंक बंद रहेंगे। वहीं अठारह जून को भी जम्मू और कश्मीर में बैंकों में कामकाज नहीं होगा। वहीं दोस्तों, इसके अलावा 2 जून, 8, 9, 15, 16, 17, 18, 22, 23 और 30 जून को शनिवार या फिर रविवार होने की वजह से छुट्टियाँ रहेंगी। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली बड़ी खबर। आध्यात्मिक यात्रा पर सुपरस्टार रजनीकांत बद्रीनाथ के दर्शन करने के बाद बोले, अभिभूत महसूस कर रहा हूँ, ऐसी पवित्र यात्राएँ ग्रोथ को और आगे बढ़ाती हैं। जी हाँ दोस्तों, सुपरस्टार रजनीकांत हर साल पंद्रह दिनों की आध्यात्मिक यात्रा के लिए हिमालय जाते हैं। इन दिनों वह उत्तराखंड में है। उन्होंने बद्रीनाथ और केदारनाथ में दर्शन किए। Social media platform Uttarakhand police के ऑफिशियल अकाउंट से रजनीकांत की एक तस्वीर शेयर की गई, जिसमें एक पुलिस अधिकारी रजनीकांत से मुलाकात करते नजर आ रहे हैं। उन्होंने केदारनाथ धाम का एक मोमेंटो भी रजनीकांत को गिफ्ट किया। शेयर किए गए पोस्ट में बताया गया है कि रजनीकांत बद्रीनाथ के दर्शन करने के बाद अभिभूत महसूस कर रहे हैं।
चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली बड़ी खबर। चीन के डिप्लोमेट ने नेपाली पत्रकार को धमकाया। पत्रकार ने कहा था, चीन दो प्रतिशत ब्याज पर कर्ज लेकर पांच प्रतिशत वसूल रहा। राजदूत ने कहा, माफी मांगो। जी हाँ दोस्तों, नेपाल में चीन के राजदूत चेंग सोंग की वहां के एक पत्रकार से बहस हो गई। दरअसल नेपाल की टकसाल मैगजीन में काम करने वाले एक पत्रकार गजेंद्र बुद्धा थोकी ने सत्ताईस मई को दावा किया कि चीन ने पोखरा में इंटरनेशनल एयरपोर्ट बनाने के लिए पांच प्रतिशत की ब्याज पर लोन दिया, जबकि डॉक्यूमेंट्स में सिर्फ दो प्रतिशत मेंशन किया गया है। इसे नेपाल में चीन के राजदूत चेंग सोंग ने गलत बताया। उन्होंने गजेंद्र के ट्वीट का जवाब देते हुए लिखा कि अगर आपके पास यह साबित करने के लिए डॉक्यूमेंट है तो उसे पब्लिश करें, अगर सबूत नहीं है तो ऐसे झूठ फैलाने के पीछे क्या इरादा है, यह बताइए। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली बड़ी खबर। गौतम गंभीर को लेकर सौरव गांगुली की बड़ी भविष्यवाणी। जी हां दोस्तों, टीम इंडिया के पूर्व क्रिकेटर गौतम गंभीर काफी सुर्खियों में है। गंभीर के मेंटरशिप में कोलकाता नाइट राइडर्स यानी कि केकेआर ने हाल ही में इंडियन प्रीमियर लीग आईपीएल के सत्रहवें सीजन का खिताब जीता था। इंडिया टुडे की रिपोर्ट के मुताबिक गंभीर अब टीम इंडिया के अगले कोच बन सकते हैं। गंभीर के राहुल द्रविड़ की जगह हेड कोच बनने की संभावना है। द्रविड़ का कार्यकाल टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप दो हज़ार चौबीस के साथ ही समाप्त हो रहा है। अब गौतम गंभीर को लेकर टीम इंडिया के पूर्व कप्तान सौरव गांगुली ने बड़ा बयान दिया। इक्यावन वर्षीय गांगुली ने कहा कि गौतम गंभीर ने अगर इस पद के लिए आवेदन किया है तो वह अच्छे कोच साबित होंगे। सौरव गांगुली ने यह भी कहा कि किसी भारतीय को ही हेड कोच बनना चाहिए। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली खबर। गौतम अडानी भारत के सबसे अमीर कारोबारी बने। 9.26 लाख करोड़ की नेटवर्थ के साथ अंबानी को पीछे छोड़ा, लेकिन दुनिया में ग्यारहवें नंबर पर। जी हां दोस्तों, अडानी ग्रुप के चेयरमैन गौतम अडानी एक बार फिर से ब्लूमबर्ग बिलियनियर इंडेक्स में भारत के सबसे अमीर आदमी बन गए हैं। उन्होंने रिलायंस इंडस्ट्रीज के चेयरमैन मुकेश अंबानी को पीछे छोड़ दिया है। अडानी ग्रुप के शेयरों में आई तेजी के कारण वह ग्यारहवें नंबर पर पहुंच गए हैं। वहीं दोस्तों, अंबानी एक पायदान नीचे बारहवें स्थान पर है। गौतम अडानी की नेटवर्थ इस साल 26.8 बिलियन डॉलर यानी करीब 2.23 लाख करोड़ रुपए बढ़कर 111 बिलियन डॉलर करीब 9.26 लाख करोड़ रुपए पहुंच गई है। वहीं दोस्तों, मुकेश अंबानी की नेटवर्थ इस साल 12.7 बिलियन यानी करीब एक पॉइंट जीरो एक जीरो पांच लाख करोड़ रुपए बढ़कर 109 बिलियन डॉलर यानी कि 9.09 लाख करोड़ रुपए हो गई है। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली बड़ी खबर। मुकेश अंबानी ने बेटे को दिया 640 करोड़ का विला, बहू को चार सौ इक्यावन करोड़ का हार, दोस्त पर खर्चे 1500 करोड़ रुपए। दरअसल दोस्तों, 12 जुलाई को अनंत अंबानी और राधिका मर्चेंट की शादी है। चर्चा इस बात की है कि शादी में गेस्ट को रिटर्न गिफ्ट के तौर पर चांदी के स्पेशल आइटम्स दिए जाएंगे, जिनमें आर्टिफैक्ट से लेकर ज्वेलरी बॉक्स शामिल हैं। इस गिफ्ट को तैयार करने का जिम्मा तेलंगाना के करीमनगर के मशहूर सिल्वर फिलिग्री आर्टिस्ट को दिया गया है। यह वही आर्टिफैक्ट्स हैं जिन्हें पिछले दिनों भारत में हुई जी ट्वेंटी समिट के दौरान भारत मंडपम में क्राफ्ट एक्सपो में शोकेस किया गया था। दोस्तों, इसे जीआई टैग भी मिला हुआ है। वैसे दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें, अंबानी परिवार अपने हर खास मौके पर जब गेस्ट के लिए महंगे और कस्टमाइज गिफ्ट प्लान करता है तो वह अपने घर वालों और खास दोस्तों को क्या-क्या गिफ्ट देता है, यह देखने वाली बात रहेगी। अंबानी परिवार देश का सबसे अमीर परिवार है, ऐसे में उसकी शादी तो ग्रैंड होना बनती है और रिटर्न गिफ्ट में भी वह अच्छा खासा खर्चा करने वाले हैं। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली बड़ी खबर। पुणे पोर्श केस में नाबालिग आरोपी की मां भी हुई गिरफ्तार, बेटे से ब्लड सैंपल बदलने का आरोप, पुलिस ने नाबालिग से पूछताछ की। जी हां दोस्तों, पुणे पोर्श कार केस में नाबालिग आरोपी की मां शिवानी अग्रवाल को गिरफ्तार किया गया है। पुणे पुलिस कमिश्नर अमितेश कुमार ने शनिवार को बताया कि महिला को देर रात अरेस्ट किया गया। शिवानी पिछले कुछ दिनों से घर से गायब थी। उन पर बेटे का ब्लड सैंपल बदलवाने बदलने के लिए अपना ब्लड सैंपल देने और डॉक्टरों को पैसे देने का आरोप है। पुलिस ने कोर्ट में बताया कि नाबालिग आरोपी का ब्लड सैंपल किसी महिला के सैंपल से बदला गया था ताकि ये दिखाया जा सके कि घटना के वक्त वह नशे में नहीं था। और दोस्तों, कमाल की बात यह है कि वह महिला कोई और नहीं बल्कि आरोपी की मां ही थी। पुणे के कल्याणी नगर इलाके में 18-19 मई की रात 17 साल 18 महीने के एक लड़के ने IT sector में काम करने वाले बाइक सवार युवक युवती को टक्कर मारी थी, जिससे दोनों की मौत हो गई थी। घटना के समय आरोपी नशे में था। वह 200 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से कार चला रहा था। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली खबर। साउथ अफ्रीका में बहुमत पाने से चूकी मंडेला की पार्टी, पहली बार बनेगी गठबंधन सरकार। सेक्स स्कैंडल से सत्ता गंवाने वाले जैकब जुमा बने किंग मेकर। जी हां दोस्तों, साउथ अफ्रीका में 29 मई को आम चुनाव थे। न्यूज एजेंसी राइटर्स के मुताबिक अब तक संतानवे पॉइंट पच्चीस प्रतिशत वोटों की गिनती हो चुकी है। इनमें नेल्सन मंडेला की पार्टी अफ्रीकन नेशनल कांग्रेस सबसे अधिक चालीस पॉइंट तेरह प्रतिशत वोट हासिल कर पाई है, लेकिन वह सरकार बनाने के लिए जरूरी पचास प्रतिशत वोट हासिल नहीं कर पाई। वहीं दोस्तों, तीस साल में पहली बार ऐसा हुआ है कि अफ्रीकन नेशनल कांग्रेस एएनसी को बहुमत नहीं मिला है। वहीं दोस्तों, सेक्स स्कैंडल और भ्रष्टाचार के आरोप के चलते सत्ता गंवाने वाले साउथ अफ्रीका के पूर्व राष्ट्रपति जैकब जुमा की पार्टी तीसरे नंबर पर रही। उन्हें पंद्रह प्रतिशत वोट हासिल हुए हैं। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली बड़ी खबर। मारुति सुजुकी की कारें पांच हजार रुपए सस्ती हुई। ऑल्टो के टेन, सिलेरियो और फ्रॉन्क्स समेत नौ मॉडलों के दाम घटाए, नई कीमतें आज से लागू। जी हां दोस्तों, मारुति सुजुकी इंडिया ने शनिवार को अपने ऑटो गियर शिफ्ट लाइनअप में कई मॉडल्स की कीमतों को पांच हजार रुपए घटा दिया है। इन मॉडल्स में Alto K ten, S Presso, Celerio, WagonR, Swift Dzire, Baleno, Fronx और इग्निस शामिल है। सभी मॉडलों की नई कीमतें एक जून 2024 से लागू हो गई है। दोस्तों, भारत की सबसे बड़ी कार मैन्युफैक्चरर कंपनी ने एक्सचेंज फाइलिंग में इस बात की जानकारी दी है। Auto gear shift AGS Maruti Suzuki द्वारा 2014 में शुरू की गई एक ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन टेक्नोलॉजी है।